इस एपिसोड में हम सब देखने वाले हैं नोविता और डोरेमॉन एक राजकुमारी को बचाने के लिए स्पेस मिसन पे निकलते हैं तो वीडियो का भी सहीं लाइक कर दिजे और डोरेमॉन की नियो अप्सूर्स दिखना अगर आप पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा ये बोलते हैं डोरेमॉन वहां से जाने लगता है नोविता भाग के डोरेमॉन के पास जाता है और बोलता है प्लीज ये वाला लास्ट गेम होगा दोरेमोन नोबिता से कहता है कि हाँ चलो इसमें पैर डालो नोबिता प्लेन में जैसे ही पैर डालता है उसमें बैठ जाता है और कहता है ये तो बिल्कुल असली जैसा है दोरेमोन बता रहाता है कि इसे कंट्रोल करने के लिए तभी नोबिता कहता है कि हाँ हाँ मुझे आता अनने में सीख जाऊंगा फिर दोड़ेमों गेम को स्टार्ट करता है और अपने दुस्मनों को खत्म करो अपने दुस्मनों गेम को खत्म करो कहता है नोबिता भी तर अपने plane से सामने वाले missiles को तोड़ डालता है फिर उस अभी planes को वहाँ पर मार गिराता है अब बोलता है कि मैंने कर दिखाया इस game में तो मुझे कभी board नहीं होगा नोबिता के उपर तभी एक specific attack करते हुए उसके plane को destroy कर देता है और अब नोबिता plane से बाहर जाता है नोबिता गुस्या से baseball bite उठाता है और उस specific को मार देता है नोबिता की आवाज सुनके डोर्यमान रूम में आ जाता है तो देखता है कि नोबिता ने उसका game तोड़ दिया है डोर्यमान बोलता है कि मैंने तुमसे बोला था ने ये काफी महंगा है नोबिता बोलता है कि तो मैं क्या करो ये specific मुरी पर हमला कर रहा था डोर्यमान बोलता है ऐसा कैसे हो सकता है ये specific तो war game का हिस्सा है तभी उस specific से एक छोटा सा robot बहार आता है और नोबिता कहता है कि वो हमसे कुछ बाते करना चाहता है डोरेमन ट्रांसलेशन गैजट निकालता है तो वो रोबोट बोलता है उसे स्पेसिप से बचाने के लिए सुक्रिया बीच में टोगने के लिए मुझे माफ करना लेकिन पहले आप दोनों ये देखिए फिर उन्हें एक वीडियो दिखाता है जिसमें एक लड़की कैरी होती है मेरा नाम आरी ओकाना है मैं आर्या प्लैनेट से हूँ मुझे अकम बीड़ा नाम के बुड़े लोगों ने पकड़ लिया है अच्छा होगा कि आप आके मेरी मदद करें नूबिता कहता है ये कितनी अच्छी है न ड्रेमन कहता है ये सच नहीं हो सकता वो रोबोट कहता है ये बिलकुल सच है मैं आरी राजकुमारी का सर्वेंट हूँ और मेरा नाम रोबो है जब से अकम बीड़ा के लोगों ने हमारे प्लैनेट पर हमला किया है मैं राजकुमारी से स्पेस में इधर उधर भाग रहा हूँ जब हम लोग पृत्वी के नस्दीक से गुजर रहे थे उन लोगों ने राजकुमारी को पकड़ लिया और मेरी स्पेसिप आके किसी रेगिस्तान में गिर गई उसके बाद मुझे भी वो लोग स्पेसिप में पकड़ के लेके जा रहे थे जिससे तुमने माट के मुझे बचा लिया नोबिता ये सब सुनके कहता है ये तो किसी मूवी की तरह है चलो डोरेमॉन राजकुमारी को छुडाते है डोरेमॉन कहता है ये कहने में बहुत असान है पर इसपेस में जाना और तुमने तो अपना समर होलीटे का होमवर्क भी नहीं पुडा गिया है नोबिता उस रोबोट से कहता है अरे हाँ मुझे माफ करना किसी और से मदद मांग लो तभी रोबोट कहता है अकम बेड़ा प्रित्वी पर भी अपना बेस बना रहा है बहुत जल्ब वो प्रित्वी पर कबजा कर लेगा ये बात सुनके दोनों सौक हो जाते है और डोरेमॉन कहता है अब ये बात होमवर्क की नहीं रह गई है नोबिता तभी उसे बाहर जियान और सुन्यों की आवाज आती है जो कहते है नोबिता आरे टीम में एक प्लेयर की कमी है तो तुम हमारे साथ प्लेग्राउंड चलोगे नोबिता खिरकी से बाहर आके गुस्से में कहता है यहाँ प्रित्वी खत्रे में है और तुम्हें खेलने की पड़ी है दोनों कहते हैं यह आज इसे क्या हो गया दोरेमॉन फिर एनिवेर डोर से उस रोबोट की स्पेसिप ढूंडने निकलता है वो देखते हैं कि यह कोई फिरेगिस्तान नहीं है बलकि उनिका ग्राउंड है फिर नोबिता रोबोट की स्पेसिप को उन बच्चों से लेता है जो उसे किसी बॉल समझ के खेल रहे थे तभी यहाँ जियान और सुन्यों आ जाते हैं और गुस्से में कहते हैं तुम्हें तो कहा था कि तुम्हें खे रोबोट उसे घर के तरफ लेके आता है और कहता है यहीं इनका बेस है नोबिता यह देखके वहाँ से स्पेसिप को मोडने लगता है क्योंकि यह जियान का घर था दोर्मन कहता है पड़ा भी जियान घर पे नहीं है तो उसे डरने के जरूत नहीं है फिर वो लोग एक करे गए तो क्या होगा रोबोट कहता है फिर तो सब खतमी समझो यह सुनके नोबिता वहाँ से भागने लगता है दोर्मन और रोबोट उसे पकरते हैं तभी उसके दो सैनिक उन्हें देख लेते हैं और उनकी तरफ गंस लेके बढ़ने लगते हैं अचानक से वहाँ एक च अंदर जाते हैं यह गाड उन्हें रोबोट को जेल में डालने के लिए रास्ता दिखाड़ा होता है तभी नोबिता एक जेल में राजकमारी को देखता है जिससे उस गाड सैनिक को उन्हें पे सक होने लगता है और वो उन सब पर गंपॉइंट कर देता है यहां रोबोट उस गार्ड को एक बिजली का जटका देता है जिससे वो नीचे गिर जाता है फिर वो लोग राजकमारी के पास आते हैं जिसे देख राजकमारी बहुत खुस होती है सब वहाँ पर अपना इंट्रोडक्शन देते हैं और रोबोट कहता है ये सब अंदर आ रहा हैं छुप जाओ फिर हम देखते हैं उस किले में से बहुत सारी स्पेस्टिप निकलती हैं जो उसी रास्ते से नीचे की तरफ जारी होती हैं नोबिता कहता है कहीं ये लोग पर पर हमला तो स्टार्ट नहीं कर दियें डोडेमन कहता है जल्दी चलो फिर वो लोग अपने स्पेस्टिप की तरफ बढ़ने लगते हैं वो लोग अपने स्पेस्टिप की तरफ पहुँचने ही वाले थे कि तभी एक स्पेसिप आ के उनके सामने रुखती है जिसमें से वही नकापोस हसते हुए निकलता है डोडेमन नोबिता को भी एक तलवार दे के उसके सामने ढखेल देता है और कहता है जाओ अब लड़ो नोबिता जैसे तैसे करके उससे सामना कर रहा था तभी डोडेमन सबको सिप की तरफ लेके भागता है फिर नोबिता को भी वह आने बोलता है तभी एक जटका लगता है राजकुमारी पूसती है क्या ये कोई भुकम था नीची से जियान की मम्मी ये सब सोर्च चूहों का समझके डंडा मार रही होती है नोबिता फिर कूते कूते स्पेसिप में बैठता है और ये सब वहाँ से निकल जाते है ये लोग काफी खूस हो रहे थे इधर वो सभी स्पेसिप वापस किले की तरफ लोटते है इधर अकम बेड़ा अपने सैनिकों को आदेश देता है कि जल्दी से राज कुमारी को पकड़ के मेरे पास ले आओ फिर नोबिता इस पेसिप की सारी विपन स्लोट्स को बाहर निकलता है और एक एक करके सभी पर फाइरिंग स्टार्ट कर देता है वो धीर धीरे करके सभी को नश्ट करते जा रहा था पर कुछ इस पेसिप अभी भी उनका पीछा कर रही थी वो उन्हें एक टरनल में लेकर आता है और फिर यूटन लेके इन्हें भी खत्म कर दिता है तबहि इनके सामने एक बड़ी सी सपेसिप आजाती है अकमबेडा की नविता फाइर करने जाता है पर रोबोट बताता है कि इतना यूज़ करने से हमारे सपेसिप को अब रेश्ट की जरुशत है फिर वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं अकंबेडा के स्पेसिपिन पर फाइरिंग करने लगती है तब ही वो लोग एक जगा लैंड करते हैं और बचने के लिए गुफा के तरह भागते हैं कुछ दूराने पर ये लोग देखते हैं नोबिता डोर्मान की गैजट से उसकी फाइरिंग को रिटर्न कर देता है जिससे वहाँ गुफा में पत्थर तूट के उस रोबोट्स पर गिरने लगते हैं और ये सब भी बच के वहाँ से भागने लगते हैं तभी यहाँ रोबोट स्पेसिप लेके आता है और इने बैठा के निकल जाता है ये लोग रोबोट को एन मौके पे आने का सुक्रिया कर रहे थे कि इनके सामने अकमबेडा के स्पेसिप वापस से आ जाती है राजकुमारी नोबिता और डोरेमन को इतना कुछ करने के लिए सुक्रिया आदा कर रहे थी सब यह पकरे जाने वाले थें तभी एक आवाज आती है तभी एक बेस बाल आके उनकी स्पेसिप को लगती है जिससे वो टुकरो टुकरो में बट के नश्ट हो जाती है तभी जियान और सुनियो अपनी बाल को धूनते हुए आते हैं जिससे वो उस स्पेसिप में आग लगा देखके सुनियो कहता है काफी महेंगा खिलोना लगता है जियान कहता है जल्दी यहां से भागो पता नहीं किसका हमने तोर दिया है इदर राजकुमारे उन दोनों को रोकते वे बोलती है अरे रुकों मैं तुम्हारे बहादुरी के लिए मेडल देना चाहती हूँ इसी के साथ यह स्टोरी यहां खतम होती है अच्छा लगाया तो वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना जिससे आप दोरे मॉन के एमेजिंग एक्स्प्लिनेशन वीडियो यहां पर आप देख पाओ तो मिलता हूँ आगले स्टोरी में तब तक के लिए गुडबै